Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, राजस्थान स्टेट का mop up और stray vacancy round का शेड्यूल जारी हो चुका है। इसमें हम डेट वाइज शेड्यूल देख लेते हैं कि कौन सी डेट को क्या इवेंट होगा इसमें। तो इसमें Seat matrix आने हैं mop up राउंड के लिए, वो थर्ड दिसंबर 22 को, यानी आज देर रात तक ये पब्लिश हो जाएगी Seat matrix इसकी। इसके बाद में राजस्थान के first round, second round और mop up राउंड में फ्रेश registration होता है। जिन कैंडिडेट ने registration नहीं किया है वो इस राउंड में registration कर सकता है। तो इसके registration थर्ड दिसंबर 22 से स्टार्ट होकर के इसकी जो लास्ट डेट रहेगी वो टेंथ दिसंबर 22 शाम पाँच बजे तक रहेगी। इसमें आप registration fees आपको डिपॉजिट करना है, पार्ट वन कंप्लीट करना है, पार्ट टू कंप्लीट करना है और इसके बाद में जो मेरिट लिस्ट पब्लिश होगी mop up राउंड के लिए वो 11 दिसंबर 22 को पब्लिश हो जाएगी। Mop up राउंड ऑफलाइन होगा आरयूएचएस डेंटल में, वो होगा 13 और 14 दिसंबर दो दिन के लिए, 13 और 14 दिसंबर 22 को ऑफलाइन जयपुर होगा। इसके बाद में जो mop up राउंड के लिए लास्ट डेट ज्वाइनिंग रहेगी वो 16 दिसंबर 22 शाम 5 बजे तक रहेगी। ये आपको अलॉटेड कॉलेज में ज्वाइनिंग करनी है। अलॉटेड कॉलेज का मतलब जिन कैंडिडेट को government कॉलेज में अलॉट होती है, government कॉलेज अलॉट होती है तो government कॉलेज में ज्वाइन करना है। जिनको private कॉलेज अलॉट होती है तो अपने कंसर्न कॉलेज में ही अलॉटमेंट होने के बाद में ज्वाइनिंग करनी है। ये पहले second राउंड तक एसएमएस में रिपोर्टिंग होती थी, लेकिन अभी mop up राउंड के बाद में अगर seat अलॉट होती है आपको तो वो ज्वाइनिंग आपको कॉलेज में ही करनी है, चाहे government हो चाहे private हो इसमें। तो ये तो होगी ज्वाइनिंग की बात। अब इसमें stray vacancy round का भी शेड्यूल आ चुका है। तो stray vacancy round के लिए जो प्रोविजनल seat वैकेंट रहेंगी वो उसकी जो वैकेंट seat के लिए Seat matrix आएगी वो सेवनटीन्थ दिसंबर 22 को आएगी। हम सब जानते हैं कि स्ट्रे के लिए दोबारा से फ्रेश registration नहीं होते हैं, तो ये mop up राउंड के registration के बेस पर, उसकी प्रोविजनल मेरिट लिस्ट के बेस पर ही stray vacancy round कंडक्ट होता है। तो stray vacancy round government colleges के लिए होगा, यानी कि जो government की पुरानी कॉलेजें हैं और जो राजमेस की कॉलेजें हैं पुरानी और नई, उन कॉलेजेस के लिए government के लिए ये stray vacancy round कंडक्ट होगा जयपुर आरयूएचएस डेंटल में, और इसकी डेट रहेगी नाइनटीन्थ दिसंबर 22 सुबह 9 बजे से। इसके बाद में जो private का stray vacancy round होगा वो कंसर्न्ड कॉलेज द्वारा कंडक्ट किया जाएगा, तो वो अपने अपने कॉलेज में ये राउंड होगा। ये 20 दिसंबर 22 को होगा, तो जिस कैंडिडेट को जहां कॉलेज लेनी है वो अपने कॉलेज में पहुंच सकता है 20 दिसंबर 22 को।
तो ये इसका शेड्यूल है। लास्ट डेट ज्वाइनिंग 21 दिसंबर 22 रहेगी दोपहर दो बजे तक के लिए। इसके बाद में इसमें जो रूल्स हैं वो दे रखे हैं। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होगी counseling के समय। इसके बाद में जिस कैंडिडेट ने second राउंड में seat ज्वाइन नहीं किया है वो mop up राउंड के लिए फिर से registration करके इसमें पार्टिसिपेट कर सकता है। तो इस प्रकार की ये कंडीशनें इसमें रहेंगी ये। तो ये शेड्यूल है राजस्थान स्टेट के mop up राउंड का और stray vacancy round का। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।